bjp के वाइस प्रेसिडेंट shyamjaju इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। सर, जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मंच से भाषण दे चुके हैं, लेकिन विपक्षियों की माने तो कहीं ना कहीं ये कानून किसी एक समूह, एक तबके को बांधने की कोशिश कर रहा है।
भारत के स्वतंत्रता दिन के अवसर पर लाल किले के प्राचीर से नरेंद्र मोदी जी ने जो बात रखी है वो केवल राजनीतिक नहीं थी, केवल वोट बैंक के लिए नहीं थी, देश के हित को देखकर उन्होंने जो बातें रखी है पूरा देश उसको अप्रिशिएट कर रहा है। उन्होंने प्रदूषण के बारे में बात रखी, प्लास्टिक हटाने हटाने के बारे में बात रखी, लोक संख्या नियंत्रण के बारे में बात रखी और राष्ट्रीय एकात्मता के बारे में बात रखी। लोक संख्या नियंत्रण भी उनकी कोई भी बात कोई व्यक्ति विशेष, कोई वर्ग विशेष के लिए नहीं थी, पूरे देश के लिए एप्लीकेबल इस प्रकार की बात देश के हित को ध्यान में रखते हुए उन्होंने रखी है और उसी अर्थ से उसको लेना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे भाषणों के माध्यम से नरेंद्र मोदी जी देश को कनेक्ट करते हैं, देश को प्रेरणा देते हैं।
सर, आपको लगता है कि फिलहाल तीन तलाक के ऊपर जल्द से जल्द कानून बन चुका है, 370 हटा दी गई है, जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर लगातार इस पे जल्द से जल्द कानून भी बन सकता है, और वहीं अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो क्या जो बेरोजगारी है वो भी हटेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं जब जनसंख्या ज़्यादा होगी तो उसका असर रोजगार पर ज़रूर पड़ेगा।
मोदी जी कभी भी केवल बातें नहीं करते, वो व्यवहार में भी उसका क्रियान्वयन करने में जोर रखते हैं। तो निश्चित रूप से मोदी जी ने संकेत दिया है, इसका मतलब कोई प्लान उनके दिमाग में है और देश को हित को ध्यान में रखते हुए निश्चित रूप से उस प्लान का वो क्रियान्वयन करेंगे।
सर, एक आखिरी सवाल दिल्ली से जुड़ा हुआ, देखा जाए चुनाव नज़दीक है, फिलहाल के तौर पर kapilmishra भी bjp में शामिल हो चुके हैं, आने वाले समय में दिल्ली के हिसाब से आपके लिए किला जो है बनाना आसान होगा?
निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी केडर पार्टी है। आम जनता जो भारतीय जनता पार्टी के पास आकृष्ट हो रही है और कश्मीर की समस्या खत्म होने के बाद और आज दिल्ली सरकार के बारे में जो फ्रस्ट्रेशन लोगों के मन में है, स्वाभाविक रूप से भारतीय जनता पार्टी की ओर लोगों का आकर्षण बढ़ रहा है। लोग हर रोज पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे कार्यकर्ता ज्यादा से ज्यादा पार्टी का बेस वाइडर करने में लगे हुए हैं।
सर, देखा जाए तो हमेशा अरविंद kejriwal बोलते हुए नजर आते हैं कि हम ज़मीनी स्तर पर काम कर रहे हैं, हम लोगों से जुड़ रहे हैं, लोगों को पानी बिजली जैसी सुविधाएं जो है मुहैया करा रहे हैं। वहीं आपको लगता है राष्ट्रवाद, धारा 370 को हटाना, तीन तलाक कानून लाना, इन सभी आधार पर दिल्ली की जनता क्या वोट दे पाएगी bjp को?
निश्चित रूप से नरेंद्र मोदी जी आज देश के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता है। भारतीय जनता पार्टी का यहाँ स्टॉन्च काम है और गए पाँच साल में आम आदमी पार्टी ने जो वादा खिलाफी की है, जनता उसके उससे नाराज है, हताश है, निराश है। एकमात्र सशक्त विकल्प के रूप में भारतीय जनता पार्टी है।
सर, सड़सठ सीटें रही हैं देखा जाए अरविंद kejriwal के समय में, ऐसे में आपको लगता है जो अभी जो चुनाव आ रहे हैं इसमें अब लगभग अगर हम सीटों की गिनती की बात करें तो आप कितना अनुमान लगाते हैं कि आप घेरबंदी कर पाएंगे?
वो जमाना पुराना हो गया। एक टाइम 67 सीटें आम आदमी पार्टी को मिली थी। इस बार लोकसभा में 65 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी आगे है और पांच जगह पे कांग्रेस आगे है। एक भी जगह पर आम आदमी पार्टी आगे नहीं है। ये दिल्ली की जनता का मानस व्यक्त करता है।
शुक्रिया सर, R9TV से खास बात करने के लिए। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं भावना, R9TV Delhi.